नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका priya ki kitchen में। मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ अदरक की कैंडी रेसिपी। अदरक की कैंडी सर्दी, खांसी, जुकाम में बहुत ही लाभकारी है। इसको घर पर बना सकते हो आप बहुत ही आसानी से। यहाँ पर अदरक की कैंडी बनाने के लिए मैंने लिया है सौ ग्राम अदरक। इसको मैं इस वाले चाकू से छील लूँगी। यहाँ पर मैंने अदरक के छिलका हटा के अदरक मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है ताकि इसको पीसने में आसानी हो। और यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम गुड़। गुड़ भी मैंने चाकू से काट लिया है। ये दोनों मैं मिक्सी के जार में डाल के पीस लूँगी। इसमें पानी नहीं डालना है हमें, बगैर पानी के ये पीसना है। गुड़ आप ज़्यादा भी ले सकते हो डेढ़ सौ ग्राम से, मैंने डेढ़ सौ ग्राम ही लिया है। यहाँ पर मैंने दोस्तों पीस लिया है, देख सकते हो आप। यहाँ मैंने रख दिया है एक पैन, इसको मैं अच्छे से गर्म कर लूँगी। दोस्तों ये गर्म हो चुका है, इसमें ऐड कर दूँगी मैं अदरक और गुड़ का पेस्ट और इसको हमें हिलाते रहना है। हमें तेज़ फ्लेम पर ही पकाना है, हिला हिला के पाँच मिनट। यहाँ पर दोस्तों तीन मिनट हो चुके हैं, देख सकते हो आप इसका कलर चेंज हो गया है। गैस का फ्लेम लो कर लिया मैंने। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक पाउडर। ये भी लाभकारी रहता है खांसी जुकाम के लिए, इसलिए मैं ये ऐड कर रही हूँ इसमें। यहाँ पर दोस्तों हमारा ये पक चुका है, अब हम उतार लेंगे इसको नीचे। यहाँ पर दोस्तों मैंने नीचे उतार लिया है। मैं इसको अच्छे से ठंडे होने दूँगी, गर्म ये बिल्कुल नहीं बनाना है इसका। गुड़ ज़्यादा गर्म होता है, चिपक जाएगा हाथ में। दोस्तों यहाँ पर ये ठंडा हो चुका है, पाँच मिनट हो चुके हैं इसको। हम इसके बना लेंगे छोटे-छोटे गोले। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों मैंने कुछ इस तरीके बनाए हैं, इस तरीके से सारे बना लूँगी मैं। यहाँ पर लिया है दोस्तों मैंने चार बड़ी चम्मच पिसी हुई चीनी। इसमें मैं सारे गोले एक एक करके ऐड कर लूँगी। यहाँ पर दो, दोस्तों परफेक्ट अदरक कैंडी बनके तैयार है हमारी। आप इसको सर्दी, खांसी, जुकाम किसी में भी खा सकते हो, ये बहुत ही लाभकारी है। रेसिपी पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।